हम स्टार्ट करेंगे कंप्यूटर, लेकिन बहुत सारों के दिमाग में होता है सर ये जो कंप्यूटर है क्या ये मेरा घर में कंप्यूटर है वही कंप्यूटर है, या जो मेरे पास लैपटॉप है वही कंप्यूटर है? भाई कंप्यूटर के डेफिनेशन के हिसाब से आपके सामने टीवी जो है ना वो भी कंप्यूटर है, रेडियो कंप्यूटर है, रिमोट कंट्रोलर कंप्यूटर है, मोबाइल आपके सामने है ना अभी आप देख रहे हो वो भी कंप्यूटर है, अरे कैलकुलेटर कंप्यूटर, कंप्यूटर है। क्यों? क्योंकि कोई भी डिवाइस जिसमें आप इनपुट देते हो, प्रोसेसिंग होती है, आउटपुट निकलता है, वो कंप्यूटर है। ये है कंप्यूटर की डेफिनेशन। कोई भी डिवाइस जिसको आप इनपुट देते हो डाटा, फिर प्रोसेसिंग होती है, फिर आउटपुट में इंफॉर्मेशन मिलती है, वही है कंप्यूटर। अरे टीवी को आप इनपुट देते हो ना, अरे कोई बटन नहीं दबाते हो, वहां से अंदर से प्रोसेसिंग होती है, डिस्प्ले में कुछ निकलता है। रेडियो में आप ट्यूनिंग व्यूनिंग करते हो ना, इनपुट देते हो, वहां से आवाज निकलती है, लाउड स्पीकर आउटपुट है, अंदर प्रोसेसिंग होके। रिमोट पे आप बटन दबाते हो ना, बटन दबाना इनपुट, अंदर रिमोट से प्रोसेसिंग होती है, तभी तो, तभी तो सिग्नल निकल के चेंज होती है चैनल, आउटपुट। अरे मोबाइल पे आप अभी बटन दबाओ, इनपुट है जो सामने आपको स्क्रीन को मिलेगा, आउटपुट है, बीच में प्रोसेसिंग हो गई। अरे कैलकुलेटर करो ना, अरे कोई भी चीज यार जिसमें ये सिस्टम है इनपुट प्रोसेसिंग आउटपुट, वो है कंप्यूटर। अब मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि अरिहंत की बुक्स या ल्यूसेंट की बुक में ये लिखा है कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। अरे हर जगह लिखा है, लेकिन मैं इस डेफिनेशन से सहमत नहीं हूं। रीजन ये है क्योंकि आप देख खुद ही खुद ही खुद ही कॉमन सेंस लगाइए, कॉमन सेंस की बात है। अगर कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस ही है तो आपके हिस्ट्री में आपने बोला है एबैकस भी कंप्यूटर है, वो तो मैकेनिकल डिवाइस है। नेपियर बोन्स, आप देखिए ना history of computer, Napier Bones भी कंप्यूटर है, अरे वो तो मैकेनिकल डिवाइस है, वो तो इलेक्ट्रॉनिक नहीं है। Pascaline mechanical device, Jacquard's loom mechanical device. अरे मैं आपको बताऊं कि आप जो बोल रहे हो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, वो तो एक्चुअली आप जनरेशंस की बात कर रहे हो। अभी जो मैंने लाइन बोली ना, शायद आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि हर एक बंदा पढ़ता है हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर कैसे, हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर वो ऐसे पढ़ता है, देखो कैसे, abacus China first mechanical device, चलो Napier Bones, John Napier Scotland का, पास्कलाइन एडिंग मशीन उसको बोलते हैं, एडिंग मशीन भी ब्लासी पैस्कल फ्रांस का, जैकॉर्ड्स लूम जैकॉर्ड ने डिस्कवर किया फ्रांस का था, analytical engine Charles Babbage London का था, टेबुलेटिंग मशीन हॉलार्थ अमेरिका था। अरे मार्क वन, इनैक, इडिसैक, यूनियक, आईबीएम, ऐसे पढ़ना नहीं है भाई हिस्ट्री। अरे हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर को आप जनरेशन ऑफ कंप्यूटर से मिक्स करो, पहली बात। हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर और जनरेशन ऑफ कंप्यूटर में आपको अंदाजा ये होगा, पहले बड़े कंप्यूटर थे, बाद में छोटे थे, पहले पावर ज्यादा लेते थे, बाद में कम पावर लेते थे। बड़े क्यों थे, बाद में छोटे क्यों हुए? अरे क्योंकि पहले वैक्यूम ट्यूब्स, फिर ट्रांजिस्टर, फिर आईसीज, फिर एलएसआई, एलएसआईसीज आए, फिर S, S L S I C आए।
मकसद की बात यह है कि पहले बड़े थे, बाद में छोटे क्यों हुए, रीजन के साथ पढ़ो। पहले पावर लेते थे ज्यादा, बाद में पावर क्यों लेते हैं कम, पावर कंजप्शन, रीजन के साथ पढ़ो। पहले मेमोरी कम थी, फिर बाद में मेमोरी ज्यादा हुई, रीजन के साथ पढ़ो। पहले स्पीड बहुत स्लो, फिर बाद में जनरेशन टू जनरेशन रीजन के साथ पढ़ो, स्पीड ज्यादा हुई, ठीक है ना, प्रोसेसिंग स्पीड ज्यादा हुई। पहले स्टोरेज कम, बाद में स्टोरेज ज्यादा। अब आप ये भी समझो, जो आप हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर पढ़ रहे हो ना, वो आप पढ़ रहे हो मैकेनिकल डिवाइसेस, मैकेनिकल कंप्यूटर्स की या इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर्स की। फिर जब जनरेशन आता है ना, उसमें आप पढ़ते हो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का जनरेशन। अरे ये कोई बुक नहीं बोलेगी आपको, ये हम बोलेंगे आपको। हिस्ट्री और जनरेशन में जुड़े रहिए। आपको करना क्या है, सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को दबाना है, तभी तो आप जुड़ सकते हो हमारे साथ, तभी तो आपको कुछ स्पेशल स्पेशल देखने को मिलेगा। अब चलो भाई स्टार्ट करते हैं, ज्यादा घुमा फिरा के मैं डायरेक्ट स्टार्ट करता हूं। अब कंप्यूटर क्या है सर और इसका फादर कौन है? कंप्यूटर का फादर है चार्ल्स बेबेज। कंप्यूटर का फादर है एलन ट्यूरिंग। अरे दो दो फादर कैसे? याद रखना, अगर ये सवाल आया who is the father of computer, तो चार्ल्स बेबेज आप लिखोगे। अगर ये सवाल आया who is the father of modern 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 computer, फिर आप लिखेंगे एलन ट्यूरिंग। ठीक है, कंप्यूटर के फादर तो हो गए, लेकिन कंप्यूटर दो चीजों से बना हुआ है। कंप्यूटर में दो मेजर मेजर कंपार्टमेंट्स है, एक है हार्डवेयर, दूसरा है सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर मिलके कंप्यूटर बनाता है। हार्डवेयर होता है जिसको आप टच करो, सॉफ्टवेयर होता है जिसको आप टच नहीं कर सकते हो। हार्डवेयर टेंजिबल है, टच वाला, software not tangible, can not touch. अब हार्डवेयर में क्या क्या है सर? क्योंकि बहुत सारे बच्चों को लगता है सीपीयू सॉफ्टवेयर है, बहुत सारे बच्चों को लगता है रैम रोम सॉफ्टवेयर है। अरे नहीं भाई, आप उसको टच कर सकते हो, आप बना सकते हो उसको खुद ही, आप, आप प्रोग्रामिंग के बगैर उसको बना सकते हो। देखो अभी हार्डवेयर में इनपुट डिवाइसेस आते हैं, आउटपुट डिवाइसेस आते हैं। थोड़ा सा नजदीक लाऊं, दिखाई दिखा दिखाई देगा आराम से। देखिए हार्डवेयर में input devices, output devices, central processing unit भी हार्डवेयर है, मेमोरी भी हार्डवेयर है, ये चारों हार्डवेयर ही है। अब इन चारों को थोड़ा सा मैंने खोला, जैसे कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में कंट्रोल यूनिट है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट है, यही दो तो होते हैं ना सीपीयू में, ये भी हार्डवेयर ही है। मेमोरी में बहुत सारी मेमोरीज है, जैसे कि रजिस्टर, रैम, रोम, आप जिनको बोल सकते हो प्राइमरी मेमोरी, फिर सेकेंडरी मेमोरी। अरे इतनी ही मेमोरी नहीं है भाई मेरे, रजिस्टर्स हैं, कैच मेमोरी है, फ्लैश मेमोरी है, वर्चुअल मेमोरी है, रजिस्टर्स में एक्यूमुलेटर है, बफर है। अरे टेंशन लेने की जरूरत नहीं, अरे इतनी ही मेमोरी नहीं है। फिर सेकेंडरी मेमोरी पे अगर आए, सीडी है, डीवीडी है, होलोग्राफिक वर्सटाइल डिस्क है, मैग्नेटिक टेप है, मैग्नेटिक डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है, हार्ड डिस्क है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। सर ये क्या बोल रहे हो बार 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 बार, हम कितना याद रखें? अरे अभी तो ये पढ़ना है ना मेरे भाई सामने, थोड़ा आइडिया दे रहा हूं मैं, आइडिया, कोई बात नहीं, इतना ही याद रखो। टच करोगे हार्डवेयर, जिसको आप टच नहीं करते सॉफ्टवेयर। अच्छा जिसको आप टच नहीं करते वो क्या क्या है सर? अरे ऑपरेटिंग सिस्टम है, जैसे कि कंप्यूटर लैपटॉप की बात करें या कंप्यूटर की विंडोज है, लाइनक्स है, यूनिक्स है। याद मत रखो, लिखो मत, अभी याद मत रखो, आगे तो यही पढ़ना है ना। अरे यही तो हमारा सिलेबस है पूरे कंप्यूटर में, एक साथ याद रखना नहीं ठीक लगेगा, बस सुन लो, अभी सुन लो, अभी सुन लो। एंटीवायरस आपने सुना है, वो भी सॉफ्टवेयर है, उसको आप टच नहीं कर सकते। मल्टीमीडिया, अरे जिसमें आप मोबाइल में देखते हो मूवीज, गेम, सॉन्ग्स, मल्टीमीडिया, वो भी सॉफ्टवेयर है, टच नहीं कर सकते। आपके मोबाइल का ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉइड, वो भी तो सॉफ्टवेयर ही है मेरे भाई। ईटीसी लिखा है मतलब बहुत सारा है, यही तो पढ़ना है कंप्यूटर में, एक साथ थोड़ी पढ़ेंगे। चलो भाई, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर मिलके कंप्यूटर बनता है, इतना तो समझ आ गया सर। उसके आगे चलिए, देखो अब हार्डवेयर तो सबको पता है कि हाँ भाई टच होगा, टच होगा, दिखाई देगा, हाँ हम हाथ से टच करेंगे, लेकिन सॉफ्टवेयर टच नहीं होगा तो फिर क्या है सर, क्या है ये? ये क्या कोई लैंग्वेज है, ये क्या कोई सॉन्ग है, ये क्या है सर? ये सॉन्ग भी है, एम पी थ्री भी है, एम पी फोर भी है, अरे कोई भी है, ये सॉन्ग भी है, मूवी भी है, ये लैंग्वेज भी है। अब ये बात को समझने के लिए आपको आगे मेरे लेक्चर देखने होंगे, वैसे थोड़ा सा इधर बताऊंगा। सॉफ्टवेयर किस चीज का बना है, ये तो लैंग्वेज ही होती है, सिंपल वाली बात है। आप सबसे पहले कोई मोबाइल पे, लैपटॉप पे कोई बटन दबाते हो, उसको बोलते हैं कमांड। कमांड कोई करते हो, कमांड। जब बहुत सारे कमांड आप देते हो तो वो बनाता है एक इंस्ट्रक्शन, सेट ऑफ कमांड्स बनाता है एक इंस्ट्रक्शन। एक इंस्ट्रक्शन मतलब बहुत सारे कमांड्स और बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस, बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस का सेट बनाता है प्रोग्राम, और बहुत सारे प्रोग्राम्स का सेट, मल्टीपल प्रोग्राम्स बनाते हैं सॉफ्टवेयर, और यही सॉफ्टवेयर आपके हार्डवेयर को चलाता है। समझ में नहीं आया ना? ये हार्डवेयर आपका किसी काम का नहीं जब तक सॉफ्टवेयर ना हो। आपका हाथ, पैर, ये सारा कुछ हार्डवेयर है, लेकिन जब तक उसको अंदर से कोई सेंसरी ऑर्गन्स ना हो जो सेंस करे, जो उनको चलाए, जो आपके हाथ को चलाए। देखो हार्डवेयर तो ये सारी चीजें हैं, इनको चलाने के लिए एक आवाज चाहिए, एक बातचीत चाहिए। हाँ भाई मेमोरी चलो आप स्टोर करो, हाँ भाई सीपीयू प्रोसेसिंग करो, हाँ भाई एएलयू लॉजिकल और अरिथमेटिक ऑपरेशन करो। अरे इसको कोई आवाज चाहिए, आप तो नहीं जाते कंप्यूटर में सुनाने हाँ भाई ये सब करो, उसको कोई आवाज चाहिए, कोई लैंग्वेज चाहिए जो उसको सिखाएगी।
वही कमांड्स, इंस्ट्रक्शंस, प्रोग्राम्स और लास्ट ईयर सॉफ्टवेयर में। सॉफ्टवेयर ही होता है जो हार्डवेयर को चलाता है, याद रखना, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर को ही चलाता है, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर की भाषा है, आप समझ, ऐसा समझ सकते हो आप, ये लैंग्वेज ही एक्चुअली। ओके चलो ठीक है सर, आगे समझ, आगे चलिए। कंप्यूटर लेटिन टर्म से निकला है कंप्यूटर, जिसका मतलब है कैलकुलेट करना। इसलिए अगर आप डेफिनेशन कभी-कभी देखोगे कंप्यूटर को भी ये भी बोलते हैं, कोई भी डिवाइस जो कैलकुलेट करेगा वो कंप्यूटर है, ठीक है ना, कोई भी डिवाइस जो कैलकुलेट करेगा वो कंप्यूटर है, ये भी एक डेफिनेशन है। जैसे कि calculator, mobile, radio, remote calculation करता है ना भाई, कल sorry, remote radio, sorry remote mobile calculator कर सकते हैं कैलकुलेशंस। अब नए टाइप के रिमोट्स। अब याद रखना कि कंप्यूटर नहीं सोच सकता इंसान की तरह, नहीं एफिशिएंट डिसीजन ले सकता इंसान की तरह, नहीं है वो इंटेलिजेंट इंसान की तरह एफिशिएंट। ये मैं एफिशिएंट क्यों याद कर, क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि कंप्यूटर भी थोड़े, मतलब थोड़े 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 लिमिट तक डिसीजन ले सकता है। कंप्यूटर भी थोड़े लिमिट तक इंटेलिजेंट हो सकता है। जैसे कि आप सुनते हो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंप्यूटर की, रोबोटिक्स कंप्यूटर का, computer robotics, sorry artificial intelligence और रोबोटिक्स, आप ये कह सकते हो कि थोड़ा सा ये सोच सकते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड रोबोटिक्स में पढ़ना है आपको, ये, ये सारी चीजें पढ़ने हैं। अभी लास्ट में देख लीजिए कंप्यूटर के फीचर, उसके बाद हम असली चढ़ेंगे फंक्शनिंग ऑफ कंप्यूटर पे। फीचर क्या है? स्पीड ही है। हाँ भाई, कंप्यूटर में बहुत ज्यादा स्पीड होती है। एक्यूरेस है, एक्यूरेट होता है। कन्वीनियंस है, आप एक जगह से दूसरी जगह ले सकते हो। ऑटोमेटिक है, ये ऑटोमेटिक, अ, सिस्टम पे चलता है। आप कोई इंस्ट्रक्शन दोगे तो ऑटोमेटिकली चलेगा, ऑटोमेटिकली चलेगा। वर्सटाइल है ये, वर्सटाइल मतलब बहुत सारे टास्क एट अ टाइम करना। इंटेलिजेंस है, मतलब आप कितना भी काम इसे कराओ ये थकता नहीं है, ये थकता नहीं है इंसान की तरह। स्टोर कर सकता है, सेक्रेटाइज है इस, इसमें इंफॉर्मेशन। आप पासवर्ड भी दे सकते हो किसी बात का, किसी भी, आ, चीज को आप पासवर्ड भी दे सकते हो। प्लग एंड प्ले, आप इसके अंदर कोई भी चीज डालो प्ले हो जाएगा। अरे मेमोरी कार्ड डालो प्ले हो जाएगा, मेमोरी कार्ड में जो होगा। पेन ड्राइव डालो प्ले हो जाएगा, पेन ड्राइव में जो होगा। इनपुट डिवाइस डालो, इनपुट डिवाइसेस प्ले हो जाएंगे। टेंशन मत लीजिए आप, हम सारी चीजें क्लियर करेंगे आपको आगे भी। देखो आप, अब functioning of computer, architecture of computer, इसको समझने के लिए, क्योंकि मैंने क्या बोला, कंप्यूटर है जिसमें आप इनपुट देते हो, प्रोसेसिंग होती है, आउटपुट मिलता है और बाद में आप इसको स्टोर भी कर सकते हो। ये तो मैंने बोला पहले ही, इनपुट प्रोसेसिंग आउटपुट स्टोर, वही समझेंगे हम कैसे कंप्यूटर फंक्शन करता है, फंक्शन कैसे करता है कंप्यूटर। देखो भाई, सबसे पहले आप इनपुट डिवाइसेस से इनपुट तो दे तो हमें इनपुट डिवाइसेस यहाँ पे नहीं पढ़ने हैं, लेक्चर लंबा हो जाएगा। अलग अलग इतने सारे इनपुट डिवाइसेस पढ़ाऊंगा आपको अरिहंट लूसेंट भूलने वाली है। इतने सारे आउटपुट डिवाइसेस पढ़ाऊंगा आपको, मतलब आप, आपको किसी चीज की जरूरत नहीं। बस देखो भाई, input devices for example keyboard, आपने इनपुट दे दिया, मोबाइल ये लैपटॉप है, चलो कीबोर्ड पे आपने क्लिक किया, वो है इनपुट, इनपुट डिवाइस है जिससे आप डाटा देते हो। इनपुट डिवाइसेस से डाटा निकलता है, याद रखना। डाटा एंटर होता है कंप्यूटर में इनपुट से, ठीक है। और सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट प्रोसेसिंग करता है इस डाटा की। इनपुट के बाद प्रोसेसिंग होती है, यहां पे लिखना प्रोसेसिंग यूनिट, अपने तक ही तो है, यहां पे लिखना यूनिट। जब हर जगह यूनिट तो प्रोसेसिंग में यूनिट क्यों नहीं, यहां पे लिखना यूनिट, चलो खुद ही लिख लेना। अब अब देखो प्रोसेसिंग यूनिट में क्या सीपीयू उस डाटा को, इनपुट से आए हुए डाटा को प्रोसेसिंग करता है, ठीक है। उनको, उसको बोलते भी है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। और फिर उसके बाद इंफॉर्मेशन आउटपुट पे मिलती है, इंफॉर्मेशन आउटपुट पे मिलती है, इनपुट से डाटा देते हैं, आउटपुट पे इंफॉर्मेशन मिलती है, इनपुट से डाटा देते हैं, ठीक है। आउटपुट डिवाइसेस सर कोई बताइए, आपका स्क्रीन, आपका मॉनिटर, ठीक है ना, आउटपुट डिवाइस। और जो आपके स्क्रीन पे आउटपुट है वो अगर आप स्टोर करना चाहोगे तो ये है स्टोरेज यूनिट। पहले इनपुट, फिर प्रोसेसिंग, फिर आउटपुट, फिर स्टोरेज, याद रखना। अब इंफॉर्मेशन और डाटा मैं थोड़ा सा याद रख, डाटा क्या होता है भाई? डाटा होता है जिसको, जिस पे आप काम करना चाहते हो, अनप्रोसेस्ड रॉ फैक्ट्स, जिस पे आप कोई काम करना चाहते हो। प्रोसेसिंग क्या, इन, सॉरी, इंफॉर्मेशन क्या है? इंफॉर्मेशन है जब आपके डाटा को प्रोसेसिंग हुई और वो यूजेबल फॉर्मेट में आया, उसको बोलते हैं इंफॉर्मेशन। डाटा जब प्रोसेस होता है, ऑर्गेनाइज होता है, स्ट्रक्चर मिलता है और प्रेजेंट होता है आउटपुट यूनिट पे, वो होता है इंफॉर्मेशन, ठीक है। Information usable format of data होता है। अब ठीक तो है, प्रोसेसिंग में क्या क्या है याद रख लीजिए। प्रोसेसिंग में सीपीयू तो है, होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है, जिसको बोलते हैं हार्ट या brain of computer. Central processing unit में तीन चीजें हैं, हर एक बंदा बोलेगा आपको दो ही है, कंट्रोल यूनिट, एएलयू, ना भाई तीन है, तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट है, रजिस्टर्स भी होते हैं। एक छोटी मेमोरी सीपीयू की आप मान लो रजिस्टर्स, फिलहाल इतना मान लो एक छोटी मेमोरी सीपीयू की registers. Control unit, arithmetic logic unit, ये करता है अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशन। हम आगे लेक्चर में सीखेंगे क्या होता है वो। गेट्स वेट्स थोड़ा पढ़ेंगे, हल्का सा, ज्यादा नहीं, डराऊं डरो मत, गेट्स ज्यादा नहीं पढ़ने। कंट्रोल यूनिट ये बस कंट्रोल करेगा कहां से इनपुट आएगा, कहां से आउटपुट देना है, कहां से मेमोरी में स्टोर करेंगे, क्या करेंगे। स्टोरेज यूनिट भाई मैंने अभी आपको बोला स्टोर आप कर सकते हो, स्टोर आप कर सकते हो या तो प्राइमरी स्टोरेज या तो सेकेंडरी स्टोरेज। मतलब स्टोरेज या तो प्राइमरी होती है या सेकेंडरी होती है। स्टोर कहां पे करते हैं बताऊंगा, या तो प्राइमरी होती है स्टोरेज या तो सेकेंडरी स्टोरेज होती है। प्राइमरी स्टोरेज में रैम रोम आता है और भी बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे कि sir registers, cache memory, flash memory, virtual memory. Registers में एक्यूमुलेटर, बफर, शायद मैंने सेम टू सेम पहले बोला।
सेकेंडरी स्टोरेज भी होती है जो कि परमानेंट वाली होती है, जैसे कि पढ़ेंगे हम भाई, ये सब हम पढ़ेंगे। CD, DVD, holographic versatile disc, HVD, magnetic tape, magnetic disc, floppy disk, hard disk. CD DVD full form पता है? Compact disc, digital versatile disc. Okay, अब याद रख लीजिए कि ये सब हमको पढ़ना है आने वाले लेक्चर में। जरा मुझे बताओ कोई कंप्यूटर की फुल फॉर्म क्या है? कंप्यूटर की फुल फॉर्म क्या है? याद रखना, ये भी याद रखना, कोई मसला नहीं। Commonly oriented machine particularly used for trade research, trade sorry trade education and research. ठीक है, commonly oriented machine particularly used for trade education and research, ये बोला जाता है। हाँ भाई, ये है कंप्यूटर की फुल फॉर्म। आपको समझ में जो चीज नहीं आई नीचे आप कमेंट कर लीजिए, अगले लेक्चर में मैं आपके सवालों का जवाब भी लेक्चर में इंक्लूड करूंगा। ओके बाय, अल्लाह हाफिज।